Hello student, class 3rd, subject आपका computers, syllabus हमारा computers में complete हो चुका है, syllabus आपको मिल चुका है, तो इसमें introduction to computer and features of computer, दो lesson आपके हाफिर exam के लिए हैं, और question bank भी हमने इन चक्टों से related हमने इसमें questions किये थे, तो जितना आपको करवाया है, आपने हाफिर exam के लिए preparation करनी हैं अपनी, first lesson हमने introduction to computer इसमें complete कर लिया है, revision हम इसमें कर रहे हैं, तो कुछ exercises इसमें की जो chapter की last में, जो exercises हैं वो हम कर रहे हैं, last video में हमने, यहाँ पे हमने अपना identify the devices यह किया था अपने, next हमने क्या था इसमें, जो हमारे last videos हैं, इसमें हमने कहां कहां आपका किस जगे में आपका computer use हो रहा है, वो हमने क्या था, आज हमारा next है, आपको बताना है कि यहाँ पे कुछ activities दी गई हैं, और यहाँ पे कुछ लोग जो उनकी occupation है, और जो उनकी work है, उससे आपने match करना है, तो देखे, first है आपका देखे, आपके, learn subject, हम किसी भी विशय या कोई भी चीज हम पढ़ते हैं, समझते हैं, तो वो हमें कौन समझाता है, कौन पढ़ा रहा है, वो कौन करता है, वो आपका subject जो सीख रहा है, जो समझ रहा है, वो हमारा क्या है, हमारा student, जो जो विध्यारती है, वो क्या करता है, सब्चेक्ट को समझता है, लर्न करता है, पढ़ता है, तो यह इसकी अक्टिविटी होगे, जो पढ़ रहा है, वो कौन है, स्टूडेंट है, नेक्स्ट यह इसका काम है, हर किसी का अपना-पना काम होता है, ठीके, तो बच्चे का क्या काम है, जो स्टूडेंट है, जो विद कौन करता है तो वह कौन करता है आपका डॉक्टर का काम क्या है बिमारी का पता लगाना उसको ठीक करना तो यह किसका काम हुआ आपका डॉक्टर का नेक्स्ट है आपका मेक माक्षित जो आपके रिजल्ट होते हैं उन्हें कौन बनाता है वो आपका बनाता है तीचर आपका अध्यापका या अध्यापका बनाता है वो उसका काम है नेक्स्ट है आपका डिजाइन बिल्डिंग्स और कार्स तो जो आपके बड़ी बड़ी इमारते हैं जो आपके घर है जो आपके बंगलो है या बड़ी बड़ी इमारते हैं ठीके बिल्डिंग्स है जो आपके पूल है आपके डैम है इन सब को कौन बनाता है इनकी जो डिज समान खरीदने जाते हैं शॉप पे तो उसके जो बिल है वो कौन आपको बना के देता है जो भी आप समान खरीदते हैं उसका बिल आपको मिलता है जिसमें उसका प्राइस मनी भी होता है तो उस बिल को प्रिपेर कौन करता है कौन बनाता है आपके लिए उसको बनाता है याद करना करता है बिमारी का पता लगाता है उसको थीक करते हैं इंजिने Ganze है designing करता है आपके बुल्डिंग's की आपके cars motorbike's wackel ठीके आपके damn इनके क्या करता है डिजयनिंग करता है और जो shop की इंफाई है वो आपके जो gous बीर्स बनाता है आपको bilbernakmeeds देता है व इसका एक तब आप देखेंगे इसको पढ़ेंगे आप So thank you class